आज हम एक ऐसी पेड़नादायक महिला के बारे में जानेंगे जिन्होंने न केवल भारतियों को बलके पूरे विश्व को गर्वित किया है। हम बात कर रहे हैं सुनिता विलियम्स की जो एक भारतिय मूल्की अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री हैं। अगर हम सुनिता विलियम्स की शरुवाति दोर की बात करें तो आपका जन्म 19 सितमबर 1965 को ओहायो अमेरिका में हुआ था। आपके पिता देपक पंडिया भारतिय मूल्के थे और आपकी माँ बोनी पंडिया स्लोविनियाई मूल्की थी। सुनिता ने 1987 में United States Naval Academy से Physical Science में बैचलर की डिग्री प्राप्त की और बाद में Florida Institute of Technology से Master of Science की डिग्री हासिल की। सुनिता 1998 में नासा के अंतरिक्ष यातरी कारेकरम में शामिल हुई। उन्होंने कई मिश्णों में भाग लिया और अंतरराष्टी ये अंतरिक्ष स्टेशन ISS पर लंबे समय तक रहने का रिकॉर्ड भी बनाया। आपने 195 दिनों तक अंतरिक्ष में रहते हुए एक वैज्ञानिक परियोग किये और Space Walk यानि अंतरिक्ष में चलने का भी रिकॉर्ड बनाया। 2006 में सुनिता ने अंतरिक्ष शटल डिस्कवरी के साथ अपने पहले मिशन पर उड़ान भरी। इस मिशन के दौरान उन्होंने तीन Space Walk की। वहीं 2006, 2007 में सुनिता ने ISS पर 195 दिनों तक रहने का रिकॉर्ड भी बनाया और इस दौरान उन्होंने चार Space Walk किये जिनके कुल अवधी 29 घंटे और 17 मिनट थी। वहीं 2012 में सुनिता ने एक बार फिर आई ISS पर उड़ान भरी और इस मिशन के दौरान उन्होंने तीन और Space Walk किये। आपको बता दें कि सुनिता विलियम इस वक्त 58 साल की हैं। आपने एक बार फिर 5 जून 2024 को फ्लोरीडा के केव कैना वेरल से नासा के अंतरिक श्यातरी बैरी बुच विल्मोर के साथ बोईंग के स्टार लाइनर कैपसुल पर उड़ान भरी है। सुनिता विल्यम्स को उनके असाधारन योगदान के लिए कई प्रुसकारों और सम्मानों से भी नवाजा गया है। उनमें से कुछ प्रमुख प्रुसकार हैं। जिसमें नासा स्पेस फ्लाइट मेडल, नासा डिस्टिंग्स्ट सर्विस मेडल और हारवन ट्रॉफी। सुनिता विल्यम्स के कहानी हमें यह सिखाती है कि कठिन प्रिश्रम, संपन और सपनों के प्रति अटूट विश्वास से हम किसी भी उँचाई को छू सकते हैं। उन्होंने न केवल भारतिये मूल के लोगों के लिए बलकि पूरे विश्व के लिए पेड़ना का सुरुत बने। सुनिता विल्यम्स कि उपलब्धियां हम सभी के लिए पेड़ना दायक हैं। उनकी यात्रा ये सिद्ध करती है कि अगर हम धिड़निश्चय के साथ अपने लक्षियों का पीछा करें तो हम असंभव को भी संभव बना सकते हैं। झाल